इस वीडियो में हम क्लास ट्वेल्थ मैथ्स की Exercise 7.9 इसके फर्स्ट एट क्वेश्चंस करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लिमिट्स लगी हैं Integrals में, यानी ये डेफिनेट इंटीग्रल की एक्सरसाइज है और ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है, यहाँ से डेफिनेट इंटीग्रल शुरू होता है। इसके बाद जो आने वाले क्वेश्चन है और इसके बाद नेक्स्ट एक्सरसाइज है उसमें हाई लेवल का डेफिनेट इंटीग्रल है। ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है और अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो I am sure आपको मुझे बिल्कुल बेसिक से ही समझाना होगा। हो सकता है आपको बहुत बेसिक लेवल में ही प्रॉब्लम हो डेफिनेट इंटीग्रल में, तो मैं आपको एक एक चीज़ें बताऊंगा कि कैसे हम लिमिट पुट करते हैं, कैसे इन क्वेश्चंस को करते हैं। ओके, तो शुरू करते हैं वन बाय वन। पहला क्वेश्चन है integration minus one to one x plus one d x. अब देखो ये सभी जो क्वेश्चंस हैं question number one to eight, इनकी खास बात यह है कि हमें कोई सब्सटीट्यूट नहीं करना है, इनका डायरेक्ट इंटीग्रेशन होता है। इसलिए ये क्वेश्चन बहुत सिंपल है और इनमें लिमिट पुट करना बहुत सिंपल है। जहाँ पे हमें पुट करना होता है वहाँ पे चीज़ें थोड़ा डिफ़िकल्ट होनी शुरू होती हैं, बट ये बहुत ही सिंपल है। यहाँ पर हमें क्या करना होता है, इंटीग्रेट करेंगे हम x का integration x square upon two, one का इंटीग्रेशन x, यहाँ पर हम लगाएंगे लिमिट, तो लिमिट इस तरह से ब्रैकेट हम बंद करेंगे माइनस वन टू वन, ठीक है। ओके, अपर लिमिट हम लगाएंगे पहले, फिर माइनस करके लोअर लिमिट लगाएंगे। ये अपर लिमिट होती है और ये माइनस वन लोअर लिमिट है। अपर लिमिट पुट करेंगे तो वन पुट किया, one upon two plus one, ठीक है। माइनस करके लोअर लिमिट लगाएंगे, लोअर लिमिट यानी माइनस वन हम पुट करेंगे तो ये माइनस वन अपॉन टू और एक्स की जगह पे माइनस वन रखा तो माइनस वन हो जाएगा। ये हो जाएगा थ्री अपॉन टू माइनस और ये है minus one upon two. Okay, वैसे अगर आपको इसको और अच्छे से सॉल्व करना हो तो ब्रैकेट ओपन कर दो, माइनस हाफ प्लस वन और ये हाफ से हाफ कट के ये आंसर आ जाएगा टू। फाइन, ओके, ये तो हो गया। अब second question, integration two to three, ये क्वेश्चन नंबर टू है, one upon x d x. Okay, one upon x का इंटीग्रेशन होता है लॉग एक्स, बस हो गया इंटीग्रेशन। और अब हमें लिमिट पुट करनी है। अपर लिमिट पहले थ्री लगाएंगे, एक्स की जगह पे हमें थ्री रखना है, फिर माइनस किया, अब एक्स की जगह पे टू रखना है और ये हो जाएगा लॉग थ्री अपॉन टू, क्योंकि प्रॉपर्टी होती है लॉग की, log m minus log n, ये होता है लॉग एम अपॉन एन, तो इसलिए हमने ये लिखा है। तो ये सेकंड का आंसर आ चुका है, ठीक है, ये भी हो गया। अब थर्ड क्वेश्चन करते हैं।
One to two four x cube minus five x square plus six x plus nine. Okay, तो करते हैं इसे इंटीग्रेट। फोर एक्स की पावर थ्री, तो इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, फोर एज इट इज़ आएगा और एक्स क्यूब का हो जाएगा एक्स की power four upon four minus ये फाइव एज इट इज़ और एक्स स्क्वायर का होगा x cube upon three, six as it is और एक्स का एक्स स्क्वायर अपॉन टू और नाइन का नाइन एक्स, है ना। ये आई, मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको इंटीग्रेशन आता होगा, ये बेसिक, ओके, क्योंकि अगर आप ये एक्सरसाइज कर रहे हो इसका मतलब बेसिक चीज़ें आपने पढ़ी है, नहीं तो पहले बेसिक इंटीग्रेशन आपको आना चाहिए। ये कटा, ये दो बार कटा, नहीं तीन, ठीक है, तो ये हो जाएगा x power four minus five x cube upon three plus three x square plus nine x one two two, ठीक है। और अब हम लिमिट पुट करते हैं, तो अपर लिमिट यानी पहले टू पुट करेंगे, तो टू की पावर अपर लिमिट पुट कर रहे हैं, ठीक है। टू की पावर फोर, ये होता है sixteen minus five into two की पावर थ्री होता है कितना, eight, eight upon three plus three into two की power two four plus nine into two, ठीक है। अब वन पुट करेंगे तो ये तो हो जाएगा one minus five upon three plus three plus nine. अब यहाँ पे हम सिंप्लीफाई करेंगे, सिक्सटीन एज इट इज़ और ये आठ पंच चालीस बटे तीन प्लस बारह प्लस अट्ठारह, ओके, माइनस और यहाँ पे ये है वन थ्री नौ तीन बारह और एक तेरह माइनस पाँच बटे तीन। यहाँ भी हम सिंप्लीफाई करेंगे तो ये है, ये तीनों प्लस के तो तीनों प्लस हो जाएंगे, अट्ठारह बारह तीस चालीस छियालीस, forty six minus forty upon three minus thirteen minus five upon three. Bracket open करना यहाँ पे समझदारी है, कैलकुलेशन उससे थोड़ा आसान हो जाएगी। Forty six minus forty upon three minus thirteen plus five upon three, तो फोर्टी सिक्स माइनस थर्टीन तो हो गया थर्टी थ्री, और ये माइनस फोर्टी प्लस फाइव ये है minus thirty five upon three, तो ये ninety nine minus thirty five upon three और ninety nine S ninety nine minus thirty five होगा सिक्सटी फोर अपॉन थ्री और ये हमारा आंसर है। ऑलराइट, क्वेश्चन नंबर फोर ये है, तो यहाँ पे पहले इंटीग्रेट करते हैं साइन टू एक्स का इंटीग्रेशन। देखो साइन का इंटीग्रेशन माइनस कॉस होता है, minus cos two x, but because ये टू एक्स है तो अपॉन टू भी हम करेंगे क्योंकि टू एक्स को डिफ्रेंशिएट करके उसे डिवाइड कर देते हैं। और इसके बाद हम लिमिट पुट करेंगे zero to pi by four, और अब हम अपर लिमिट लगाएंगे पहले, तो minus cos two into pi by four upon two, ठीक है, माइनस, और अब लोअर लिमिट लगाएंगे cos zero upon two, fine. तो ये हो जाएगा माइनस, देखो कॉस टू से ये कटेगा तो पाई बाय टू ज़ीरो होता है, तो ये तो ज़ीरो हो गया, minus minus plus cos zero one होता है, तो ये वन अपॉन टू आ गया। बेसिकली इसका आंसर वन अपॉन टू है, ठीक है, तो ये भी हो गया। अब करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, तो इसे हम इंटीग्रेट करेंगे तो ये हो गया sine two x upon two, ठीक है ना। कॉस का इंटीग्रेशन साइन होता है, मतलब कॉस एक्स का साइन एक्स होता है, तो कॉस टू एक्स का साइन टू एक्स होगा, बट टू एक्स का डिफ्रेंशिएशन करके हम डिवाइड कर देंगे। Zero to pi by two limit यहाँ पे लगी। अब पहले अपर लिमिट, तो sine two into pi by two upon two minus lower limit sine zero upon two, okay. तो टू से टू कटा, साइन पाई, साइन पाई होता है zero, zero upon two minus zero upon two, ये तो ज़ीरो हो गया, इसका आंसर ज़ीरो है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, तो यहाँ पर देखो ई एक्स का इंटीग्रेशन होता है जस्ट ई एक्स, और अब लिमिट लगा देंगे हम फोर फाइव, अपर लिमिट पहले लगाया, ये माइनस लोअर लिमिट, तो ये आंसर है। ज़्यादा ज़्यादा हम ई पावर फोर कॉमन ले सकते हैं, तो ई माइनस वन बचेगा। वैसे ये आंसर यहाँ तक ठीक है, बाकी आप देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर सेवन, तो यहाँ पे हमारे पास ये क्वेश्चन है। देखो टेन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, टेन एक्स के दो इंटीग्रेशन होते हैं, एक है लॉग सेक एक्स, दूसरा माइनस लॉग कॉस एक्स। हमें ये यूज़ करना चाहिए क्योंकि अक्सर एक तो हम रिजल्ट को अक्सर हम साइन और कॉस में लिखते हैं, ऐसा हम यूजुअल तरीका है लिखने का, दूसरा, हमें कॉस में वैल्यू ज़्यादा पता होती है सेक की के कंपैरिजन में, लेकिन अगर आपको सेक में वैल्यूज़ पता हैं तो आप इसे भी यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, दोनों सही हैं। ओके, बट मैं इसे प्रीफर करूँगा। टेन एक्स का integration minus log cos x, और अब लिमिट लगाएंगे हम zero to pi by four. पहले अपर लिमिट लगाएंगे तो ये हुआ minus log cos pi by four minus lower limit cos zero, ठीक है। ये हुआ minus log cos pi by four यानी cos one upon root two, है ना, cos pi by four one upon root two होता है। Minus minus plus log cos zero होता है वन। ओके, अब यहाँ देखो कुछ लॉग की प्रॉपर्टीज यूज होंगी। देखो जब ये चीज़ अंदर यहाँ रेसिप्रोकल होती है तो बाहर का साइन, बाहर माइनस साइन आ जाता है। अब बिकॉज माइनस ऑलरेडी है तो ये हो जाएगा लॉग रूट टू और ये लॉग वन ज़ीरो। तो यहाँ पे दो प्रॉपर्टीज़ आपने सीखी, एक तो ये है कि माइनस लॉग एक्स कुछ भी हो, माइनस जब यहाँ से हटाते हैं तो ये वन अपॉन एक्स आ जाता है, और ये है ना इस तरह से, और यह माइनस अगर हम लगाते हैं तो रेसिप्रोकल हो जाता है। मीन्स ये माइनस अगर आपने यहाँ से हटाया, जैसे हमने ये समझो कि माइनस हटा दिया तो ये अंदर वाली चीज़ पलट गई। तो अगर इस चीज़ का रेसिप्रोकल होता है तो साइन बाहर माइनस आ जाता है, सिंस ऑलरेडी बाहर माइनस है तो माइनस माइनस प्लस हो जाता है। दूसरा लॉग वन ज़ीरो होता है, ये ध्यान रखना हमेशा, लॉग वन इज ज़ीरो। इसके बाद अभी एक और प्रॉपर्टी यहाँ पे लगेगी, ये टू की पावर है हाफ और ये हाफ आगे आ जाएगा, है ना, स्क्वायर रूट का मतलब हाफ पावर होती है, ये हाफ आगे आ गया, हाफ लॉग टू, और ये है प्रॉपर आंसर। क्या प्रॉपर्टी यूज हुई यहाँ पे लॉग की, कि लॉग एम पावर एन, ये होता है एन लॉग एम, ठीक है, पावर आगे आ जाती है। ऑलराइट, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एट हमारे पास है। ओके, तो इसे हम पहले तो कॉसेक एक्स को इंटीग्रेट करेंगे। देखो कॉसेक एक्स के दो फॉर्मूले हैं, वैसे तो चार फॉर्मूले हैं, बट मेन मेन इसके दो फॉर्मूले हैं। एक है लॉग tan x by two, दूसरा log cosec x minus cot x। अब देखो दोनों में से कौन सा ज़्यादा सही रहेगा लगाने के लिए। पहला वाला आसान लग रहा है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हमारे पास जो एंगल है ये पाई बाय सिक्स है। अब जब हम उसका हाफ करेंगे, पाई बाय सिक्स यानी थर्टी डिग्री, इसका हाफ करेंगे क्योंकि ऑब्वियसली जब हम लिमिट लगाएंगे तो हाफ करना पड़ेगा ना। यहाँ पर एक्स बाई टू है, आप देखो, तो पाई बाय ट्वेल्व हो जाएगा ये, और ये वाला पाई बाय एट हो जाएगा, तो इनकी वैल्यूज़ पुट करने में दिक्कत होगी, इसलिए बेटर है कि हम ये पुट करें। तो इसका integration log cosec x minus cot x, okay, और अब हम यहाँ पे लिमिट लगा देंगे। तो यहाँ पर ये पाई बाय फोर लगाया हमने, तो ये हो जाएगा cosec pi by four minus cot pi by four. हम ये अपर लिमिट यूज़ कर दी है minus lower limit, cosec pi by six minus cot pi by six, ठीक है, ओके। और यहाँ पे वैल्यूज पुट करते हैं। कॉसेक पाई बाय फोर क्या है, कॉसेक पाई बाय फोर, देखो साइन पाई बाय फोर होता है रूट टू, तो ये हाफ, ये इसका recipro, sorry sine pi by four one upon root two होता है, तो ये रूट टू हो जाएगा minus cot pi by four one, और cosec pi by six, sine pi by six one upon two होता है, तो ये हो जाएगा two minus tan pi by six होता है वन अपॉन रूट थ्री, तो ये रेसिप्रोकल होके ये हो जाएगा रूट थ्री। और अब लॉग की प्रॉपर्टी, तो ये यहाँ पर हम लिख देंगे log root two minus one upon two minus root three. दोनों पॉजिटिव हैं तो यहाँ पर ये लगाने की ज़रूरत है नहीं मोड, तो ये हो गया है। तो I hope आपको ये सभी क्वेश्चंस अच्छे से समझ आए होंगे। बाकी क्वेश्चंस के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट चेक करें।